बिहार के मेरे प्रिय साथियों, मैं आलोक कुमार दृष्टि टीम की तरफ से यूट्यूब सेशन के लिए Indian polity previous year questions का व्याख्या सहित उत्तर आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूं। यह एक पूरी श्रृंखला में, एक पूरे सीरीज में आपके सामने मैं रखूंगा। प्रश्न उत्तर कार्यक्रम शुरू करने के पहले कुछ बेसिक बातें हैं, कुछ बेसिक डिटेल्स है जिसे समझना आवश्यक है। देखिए, एक तो जब हम लोग बुक्स से पढ़ते हैं या क्लासेस लेते हैं या कोचिंग में पढ़ते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी मोड में, मतलब किसी भी प्रकार से बुक्स की सहायता से, टीचर्स की सहायता से, ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी तरीके से जब हम पढ़ते हैं तो हमारे पास उस विषय वस्तु के समझ के संबंध में बहुत सारी इंफॉर्मेशंस, बहुत सारे नॉलेज हम गैदर करते हैं। ओवरऑल विषय वस्तु की एक समझ, अंडरस्टैंडिंग और अपने बेसिक कॉन्सेप्ट्स को भी हम लोग डेवलप करते हैं। लेकिन किसी भी एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए सिर्फ नॉलेज, इंफॉर्मेशंस, अंडरस्टैंडिंग और कॉन्सेप्ट्स का होना ही आवश्यक नहीं है, बल्कि सबसे महत्वपूर्ण यह है कि जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं किसी भी एग्जामिनेशंस में, अभी यहां पर हम लोग बीपीएससी की बातचीत कर रहे हैं, प्रारंभिक परीक्षा की बातचीत कर रहे हैं, तो अपनी बातचीत को हम प्रारंभिक परीक्षा और बीपीएससी तक ही केंद्रित रखेंगे। तो किसी भी एग्जामिनेशंस में जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं, उन प्रश्नों के पूछे जाने की प्रकृति क्या है, उसका ट्रेंड क्या है, बीपीएससी किस प्रकार से प्रश्न पूछता है। देखिए, किसी भी प्रश्न का उत्तर आप बेहतर तरीके से दे सकते हैं, उत्तर को आप राइटली अप्रोच कर सकते हैं जब आप प्रश्न पूछने वाले या प्रश्नकर्ता की मांग को समझेंगे, उसके मन मस्तिष्क को समझेंगे कि आखिर वह पूछना क्या चाह रहा है। तो यह जो सीरीज हम लोगों ने प्रारंभ किया है बीपीएससी सामान्य अध्ययन, इसमें मैं इंडियन पॉलिटी या भारतीय राजव्यवस्था सेक्शन पर चर्चा करूंगा। तो आप यह समझ पाएंगे कि बीपीएससी में इंडियन पॉलिटी के अंतर्गत किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो एक तो पहली बात तो यह है कि प्रश्नों को देखने से, प्रश्नों को सॉल्व करने से, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को देखने से आप बीपीएससी के माइंड को समझ पाएंगे, एग्जामिनेशन के नेचर को समझ पाएंगे और एग्जामिनेशन के ट्रेंड को समझ पाएंगे और अकॉर्डिंगली आप अपनी पूरी तैयारी को एक शेप, एक आकार दे पाएंगे। होता क्या है कि जैसे जैसे एग्जामिनेशंस पास आते हैं वैसे वैसे आपके पढ़ने के आवर्स बढ़ने लगते हैं। आपके मन में यह आता है कि अभी तो ये पढ़ना है, अभी तो ये पढ़ना है, अभी ये छूट रहा है, अभी वो छूट रहा है। अधिक से अधिक चीजों को आप कवर करने का प्रयास करते हैं। जैसे जैसे आप पढ़ते रहते हैं वैसे वैसे आपके मन में यह भी आता है कि हम पढ़ तो रहे हैं लेकिन हमें कुछ याद नहीं रह रहा है। इसीलिए मेरा सजेशन यह है कि एक बार सिलेबस को फिनिश कर देने के बाद उसे बार-बार रिवाइज करने के लिए प्रश्न उत्तर सेशन में आप जितना पार्टिसिपेट कर सकते हैं उतना ही आप एग्जामिनेशन हॉल में अपने परफॉर्मेंस को बेटर कर पाएंगे। देखिए, मामला नॉलेज का तो है ही है, लेकिन उससे भी अधिक आपके परफॉर्म करने का है। कई छात्र ऐसे होते हैं, मैंने अपने टीचिंग एक्सपीरियंस के अंतर्गत देखा है कि कम नॉलेज में भी वो बेटर परफॉर्मेंस करते हैं और सेलेक्ट होते हैं। और कई ऐसे स्टूडेंट्स को हमने देखा है जिनके पास नॉलेज बहुत ज्यादा है बट एग्जामिनेशन हॉल में वो बेटर परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। तो इसका जो मुख्य कारण है वह यही है कि वस्तुतः आप अभ्यास नहीं करते हैं, आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को नहीं देखते हैं और प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के साथ-साथ जितना अधिक टेस्ट सीरीज में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जितने अधिक से अधिक प्रश्नों को आप देख सकते हैं, तो Drishti PCS यूट्यूब चैनल की शुरुआत में ही सिलेबस डिस्कशन के साथ-साथ हम लोगों ने प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को कैसे अप्रोच किया जाए, इस पर हम लोगों ने यह सीरीज प्रारंभ किया है। इसके साथ-साथ जितना अधिक क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे, उसको प्रैक्टिस करेंगे, क्वेश्चंस को सॉल्व करने की टेक्निक या स्किल या ट्रिक को आप अपने अंदर डेवलप कर पाएंगे। बहुत सारे ऐसे प्रश्न आपको मिलेंगे जो सीधे-सीधे किताबों में उसका उत्तर आपको नहीं मिलेगा, वो ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग से जुड़ा हुआ है। अभी हम लोग कई एग्जाम्पल्स भी यहां पर देखेंगे, क्योंकि प्रश्न में सिर्फ इंफॉर्मेशन ही नहीं पूछे जाते हैं बल्कि ओवरऑल आपकी अंडरस्टैंडिंग को चेक किया जाता है। साथ ही साथ प्रारंभिक परीक्षा में जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, उस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के माध्यम से आपके डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज को भी चेक किया जा रहा है। यह भी चेक किया जा रहा है कि प्रेशर में आप कितना राइट डिसीजन ले पाते हैं, प्रेशर को आप कैसे मैनेज करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको यह समझने की जरूरत है कि यह जो एग्जामिनेशंस हो रहा है वह एग्जामिनेशंस क्या है, उस एग्जामिनेशंस की आवश्यकता क्या है। तो आप एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स के रूप में, आप सिविल सर्वेंट के रूप में सिलेक्ट किए जाने वाले हैं। तो स्वाभाविक सी बात है कि सिविल सर्वेंट में जो गुण होने चाहिए, एक प्रशासनिक अधिकारी में जो गुण होना चाहिए, उन्हीं गुणों को एग्जामिन करने के लिए यह परीक्षा आयोजित किया जा रहा है। माध्यम उसका यह है जिसमें हम जनरल स्टडीज के डिफरेंट सेक्शंस से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो उन गुणों को धीरे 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 आपको विकसित करना है और उन गुणों को विकसित करने के लिए भी अभ्यास सत्र आवश्यक है। तो आइए बाकी की जो बातचीत हम लोग करेंगे वो अपने अभ्यास सत्र में करेंगे। कई बार आप यह पाएंगे कि बहुत ज्यादा पढ़ लेने के बावजूद भी कई प्रश्न आपको ऐसे मिल जाते हैं जो सामान्यतः किताबों में उसके विषय में आप नहीं पढ़ते हैं। तो जितना अभ्यास आप करेंगे वह आपके नॉलेज में जो गैप्स है उसको फिल कर देता है। मतलब बुक्स और एग्जामिनेशंस में पूछे जाने वाले प्रश्नों के बीच एक गैप होता है, एक अंतराल होता है। जितना अधिक प्रश्न आप अभ्यास करेंगे वह गैप उतना ही फिल होता चला जाएगा, अर्थात भरता चला जाएगा। एडिशनल इंफॉर्मेशंस के साथ साथ किसी भी टॉपिक में कौन से वैसे इंपॉर्टेंट सेक्टर्स हैं, पॉकेट्स हैं जहां से प्रश्न रेज होते हैं, इसके लिए ना सिर्फ बीपीएससी बल्कि यूपीपीसीएस या जितने भी पीसीएस हैं उन सभी पीसीएस के प्रश्न, यहां तक कि आईएएस के प्रश्न को भी आपको देखना चाहिए। और इसके माध्यम से आप उस स्किल, उस टेक्निक, उस ट्रिक को डेवलप कर पाएंगे जिसके माध्यम से आप प्रश्न के उत्तर को राइटली अप्रोच कर पाएंगे।
इसलिए ओवरऑल आपका सिलेक्शन आपके उस स्किल पर डिपेंड करता है जिसके माध्यम से आप अपने परफॉर्मेंस को धीरे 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 बेटर करते हैं, अपग्रेड करते हैं, उसको बढ़ाते हैं। तो आइए आज के सत्र की शुरुआत करते हुए छियासठ बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा में भारतीय राजव्यवस्था खंड से पूछे जाने वाले प्रश्नों को हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं वन बाय वन। देखिए, पहला प्रश्न यह पूछा हुआ है कि विधि का नियम। कई बार प्रश्नों को पढ़ते हुए आप यह महसूस करेंगे कि आपको इसका इंग्लिश वर्जन भी देखना चाहिए। जैसे विधि का नियम या कानून का अधिराज्य, मतलब सिंपली ये रूल ऑफ लॉ के विषय में पूछ रहा है। अर्थात विधि या कानून का शासन, सिंपली। तो सबसे पहले प्रश्न को समझने के लिए यह आवश्यक है कि आप इसके इंग्लिश वर्जन को भी देखिए और सबसे पहले प्रश्न को सिंप्लीफाइड कीजिए। प्रश्न कहां से पूछा हुआ है, किस टॉपिक से पूछा हुआ है, क्या कॉन्सेप्ट है उसमें। यदि वह आपको बेटर तरीके से समझ में आ जाए तो आप सही उत्तर को चुनने की दिशा में अग्रसर हो जाएंगे। रूल ऑफ लॉ बताने की जरूरत नहीं है कि लोकतांत्रिक शासन की अवधारणा के अंतर्गत रूल ऑफ लॉ लोकतांत्रिक शासन पद्धति का एक महत्वपूर्ण गुण है, एक महत्वपूर्ण तत्व है। जब भी आप आधुनिक शासन प्रणाली के अंतर्गत लोकतांत्रिक शासन प्रणाली को पढ़ते हैं तो लोकतांत्रिक शासन प्रणाली कुछ मूलभूत तत्वों पर आधारित होता है और उस मूलभूत तत्व में रूल ऑफ लॉ एक अति महत्वपूर्ण तत्व है, क्योंकि आधुनिक शासन प्रणाली के अंतर्गत लोकतांत्रिक शासन प्रणाली कानून के शासन की अवधारणा पर आधारित होती है। परंपरागत शासन या राजतांत्रिक शासन प्रणाली से यदि आप इसकी तुलना करेंगे तो राजतांत्रिक शासन प्रणाली में व्यक्ति विशेष का शासन होता है। वह व्यक्ति किसी विशेष जाति, किसी विशेष धर्म से संबंधित हो सकता है। लेकिन आधुनिक शासन की प्रणाली अर्थात लोकतांत्रिक शासन की प्रणाली की सबसे महत्वपूर्ण विशेषताओं में से एक रूल ऑफ लॉ है। अर्थात यहां पर किसी व्यक्ति का शासन नहीं होता, बल्कि यहां पर कानून का शासन होता है।
शासन कानून करता है, अर्थात कानून के अनुसार व्यक्ति शासन करता है। व्यक्ति ऊपर नहीं है, कानून ऊपर है। अर्थात कानून का शासन सबसे पहले यह कहता है कि कानून सर्वोच्च है, विधि सर्वोच्च है, लॉ सर्वोच्च है और सभी व्यक्ति कानून के समक्ष बराबर है। कानून कभी भी किसी के भी साथ कोई भी भेदभाव नहीं करता है। तो सबसे पहले आप यह सोचिए कि कानून सर्वोच्च है, कानून के समक्ष सभी बराबर हैं, यह किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं करता, इसे हम लागू कैसे करेंगे? तो आप चार स्टेटमेंट को पढ़िए, इसमें से एक स्टेटमेंट आपको यह बतलाएगा कि कानून के शासन की जो अवधारणा है उसको हम इस तरह से लागू कर सकते हैं। देखिए, जब आप ऑप्शन पढ़ेंगे उसी में उसका उत्तर होगा। कोई भी ऐसा ऑप्शन जो अटपटा हो वह उत्तर नहीं हो सकता है। जैसे देखिए, यह कह रहा है सभी के लिए एक कानून, अभी जो अवधारणा हमने पढ़ी है सभी के लिए एक कानून, अर्थात कानून के समक्ष सभी बराबर हैं तो सभी के लिए एक ही कानून है। और इसको लागू कैसे करेंगे? तो सभी के लिए एक न्यायतंत्र, अर्थात साधारण न्यायालय के समक्ष सभी को बराबर माना जाता है। वह किस पद पर बैठा हुआ है इसे नहीं देखा जाता है, वह किस जाति से है, किस धर्म से है, किस क्षेत्र से है, इसे नहीं देखा जाता, उसकी सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि क्या है इसे नहीं देखा जाता, बल्कि एक न्यायतंत्र जो है अर्थात न्यायपालिका जो है वह इसे लागू करता है। दूसरा कहता है सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक राज्य। तो जहां तक राज्य की अवधारणा है, देखिए ये तो सही है, सभी के लिए एक कानून, यहां तक ये स्टेटमेंट सही है, लेकिन इसके बाद ये कह रहा है और सभी के लिए एक राज्य। राज्य एक भूगोल विशेष में, एक क्षेत्र विशेष में, जिसकी एक निश्चित भौगोलिक सीमा होती है, उसमें रह रहे सभी लोगों का एक संघ है।
तो राज्य तो एक ही होता है, एक भौगोलिक क्षेत्र विशेष में, और उसमें जो लोग रह रहे हैं वो भी आधुनिक लोकतांत्रिक शासन प्रणाली के अंतर्गत एक समान ही होते हैं, लेकिन राज्य इसे लागू नहीं करता है, बल्कि लागू इसे न्यायपालिका करती है। राज्य भी अगर कोई गलती कर रहा है, कोई ऐसा कानून बना रहा है या कोई कानून ऐसे लागू कर रहा है जिसमें कोई भेदभाव हो रहा है, तो आखिर उसका परीक्षण कौन करेगा? न्यायपालिका करेगी। तीसरा स्टेटमेंट कर रहा है सभी के लिए एक राज्य और सभी के लिए एक न्यायतंत्र। कानून के शासन की अवधारणा के अंतर्गत सभी के लिए एक राज्य और सभी के लिए एक न्यायतंत्र की अवधारणा विद्यमान नहीं है, बल्कि सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक प्रकार का न्यायतंत्र। अर्थात न्याय व्यवस्था में कभी किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाता है। इसीलिए जब भी किसी को कोई समस्या उत्पन्न होती है तो अंतिम न्याय के द्वार के रूप में वह न्यायपालिका के समक्ष अपनी पीड़ा को रखता है और न्यायपालिका से उसे न्याय की उम्मीद होती है। चौथा कह रहा है एक के लिए सभी कानून, मतलब सभी कानून एक के लिए है और सभी के लिए एक न्यायतंत्र है। तो स्वाभाविक सी बात है कि जब आप इस सारे स्टेटमेंट्स को पढ़ेंगे तो ये स्टेटमेंट गलत है, ये गलत है, ये गलत है, ये सही है। विधि के शासन की अवधारणा के संबंध में इस बात को भी ध्यान में आप लोगों को रखना है। कई बार पूछ लिया जाता है कि विधि के शासन की अवधारणा या कानून के शासन की अवधारणा को किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है, तो ब्रिटिश विद्वान ए वी डाइसी के द्वारा विधि या कानून के शासन की अवधारणा को प्रस्तुत किया गया। ए वी डाइसी ब्रिटिश संविधान पर कमेंट्रीज इन्होंने लिखे हैं। वस्तुतः ब्रिटिश संविधान लिखित रूप में है नहीं, तो जो भी लोकतांत्रिक परंपराएं हैं या जो कमेंट्रीज हैं या जो संसदीय कानून है, उन सभी को मिला करके ही उसे ब्रिटिश संविधान कहा जाता है। तो ए बी डाइसी ब्रिटिश संविधान पर टिप्पणी लिखने वाले या टीका लिखने वाले या कमेंट्रीज लिखने वाले एक महत्वपूर्ण विद्वान हैं, जिन्होंने विधि के शासन की अवधारणा दी, जो यह बतलाता है कि शासन को निरंकुश नहीं होना चाहिए या शासक को निरंकुश नहीं होना चाहिए। कानून एक सीमा को स्थापित करता है और उस सीमा उस सीमा के अंतर्गत रहते हुए ही किसी को भी अपना कार्य करना चाहिए। अर्थात व्यक्ति सर्वोच्च नहीं है, कानून सर्वोच्च है और कानून की सीमा में राज्य को बंधा हुआ होना चाहिए। प्रशासन को, सरकार को कानून की सीमाओं से बंधा हुआ होना चाहिए। तो इसलिए यह जो पहला ऑप्शन है वह बिल्कुल ही करेक्ट होगा। बीपीएससी के संदर्भ में जब भी आप डिसीजन लें कि कौन सा ऑप्शन राइट है, तो आप ऑप्शन ई पर जरूर विचार कीजिएगा, चूंकि ऑप्शन ई आज के डेट में बीपीएससी एग्जामिनेशन को बहुत कुछ यूपीएससी के पैटर्न पर कॉन्सेप्चुअल बना देता है, क्योंकि यह डिसाइड करना बड़ा ही मुश्किल है कि ये जो चार ऑप्शन हैं इसमें से कोई सही है या नहीं है, या एक से अधिक उत्तर सही है। ये पूरे स्टेटमेंट को बहुत ही कॉन्सेप्चुअल बना देता है। इसलिए बहुत ही ध्यान से जब तक किसी भी विषय वस्तु को आप बेटर तरीके से समझेंगे नहीं, बेटर तरीके से उसे एनालाइज करने की क्षमता को आप अर्जित नहीं करेंगे, तब तक सिर्फ पढ़ते रहने से आप आज के डेट में 100% दावे के साथ यह नहीं कह सकते कि आप 100% बीपीएससी को निकालने जा रहे हैं। इसलिए सभी ऑप्शंस को ध्यान में रखते हुए और जो आपने पढ़ा है उस नॉलेज को अप्लाई करते हुए आप राइट आंसर को अप्रोच कर सकें, और ये क्षमता, ये स्किल, ये ट्रिक्स, ये टेक्निक्स आपको अपने अंदर डेवलप करना है और ये अभ्यास के माध्यम से ही हम लोग डेवलप कर सकते हैं। आइए दूसरे प्रश्न पर चलते हैं। दूसरा प्रश्न पंचायती राज संस्थाओं से पूछा हुआ है, इंफॉर्मेशन पर बेस्ड है। प्रश्न पूछ रहा है कि पंचायती राज संस्थाओं को 29 कार्यों की सूची किस अनुच्छेद के अंतर्गत दी गई है। देखिए, इस संबंध में दो बातों को जानने की जरूरत है कि पंचायतों के जो कार्य हैं या शक्तियां हैं या उनका जो कार्य क्षेत्र है, इसका वर्णन 11वीं अनुसूची करता है। अर्थात यह 11वीं अनुसूची से संबंधित है। जब भी आप इस प्रकार के प्रश्नों को देखते हैं या जब भी बुक्स को आप पढ़ते हैं तो आपको सिर्फ यह जानने की जरूरत नहीं है कि पंचायतों के जो कार्य हैं और उसकी जो 29 कार्यों की सूची है वह 11वीं अनुसूची में है, बल्कि आपको यह भी देखने की जरूरत पड़ेगी कि यह 11वीं अनुसूची संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत है। तो 11वीं अनुसूची संविधान के अनुच्छेद 243 जी के अंतर्गत है।
सवाल यह उठता है कि बाकी के अनुच्छेदों में क्या है, इसे हम कैसे ध्यान में रखें। तो देखिए, एक यहां पर अनुच्छेद मैं और भी आपको बतलाना चाहूंगा, इसको मिलाते हुए अनुच्छेद 243D, तो D E F G H सभी को आप ध्यान में रख सकते हैं। देखिए, डी जो है वह पंचायतों में रिजर्वेशन के संबंध में बातचीत करता है, अर्थात आरक्षण से संबंधित है। तो सामान्यतः हम लोग क्या करते हैं कि जब हम आरक्षण के संबंध में पढ़ते हैं तो हम ये पढ़ लेते हैं कि ठीक है, एससी को, एसटी को उनकी जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण दिया जाता है। महिलाओं को कम से कम जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन है वह महिलाओं को कम से कम एक तिहाई सीट आरक्षित करने का प्रावधान करता है। हालांकि बिहार में अब इसे बढ़ाकर 50% कर दिया गया है। बिहार है, मध्य प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश है, राजस्थान है, हरियाणा है, ऐसे कुछ राज्य हैं, केरल है, ऐसे कुछ राज्य हैं। इसको भी ध्यान में रखना है कि ऐसे कौन-कौन से राज्य हैं जहां पर महिलाओं को 50% आरक्षण कर दिया गया है। अर्थात तिहत्तरवां संविधान संशोधन राज्य विधान मंडल को यह अधिकार देता है कि वह महिलाओं को दिए जा रहे आरक्षण को बढ़ा सकता है। कम से कम एक तिहाई रखना है, अर्थात 33% रखना है, और उसे बढ़ाया जा सकता है। तो बिहार ने इसे बढ़ाकर 50% कर दिया है। साथ ही साथ अन्य पिछड़े वर्ग के आरक्षण के संबंध में कानून बनाने का अधिकार राज्य विधानमंडल को दिया गया है। तो आरक्षण के संबंध में जब आप पढ़ते हैं तो पूरी बातचीत आपके सामने क्लियर होना चाहिए। साथ ही साथ वह किस अनुच्छेद से जुड़ा हुआ है यह भी आपको क्लियर होना चाहिए। जहां तक एच की बात है तो एच इलेक्शन कमीशन की बात कहता है, अर्थात पंचायतों के निर्वाचन के लिए एक निर्वाचन आयोग की स्थापना राज्य स्तर पर की जाती है। तो पंचायतों के चुनाव के लिए अनुच्छेद 243H के अंतर्गत एक निर्वाचन आयोग की व्यवस्था की गई है। यदि आप नगरपालिका के चुनाव की बात करते हैं तो जो Y है, मतलब 243Y, यह भी निर्वाचन आयोग के संबंध में बात करता है। तो ध्यान में यह रखना है कि नगरपालिका पूछ रहा है या पंचायत पूछ रहा है। अगर पंचायत पूछ रहा है तो एच होगा और अगर नगरपालिका पूछ रहा है तो वाई होगा।
इसको पेयर बना करके ही याद रखिए आप। तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन के अंतर्गत जितने भी महत्वपूर्ण आर्टिकल्स हैं उसको पेयर बनाते हुए आपको याद रखना चाहिए, अर्थात एच वाई आरक्षण से संबंधित है। चूंकि तिहत्तरवां संविधान संशोधन पहले किया गया है, इसलिए पहले जब निर्वाचन आयोग की बात करेंगे तो हम पहले पंचायतों के निर्वाचन की बात करेंगे और फिर वाई में हम नगरपालिका के निर्वाचन की बात करेंगे। ई 243 ई में क्या है? तो 243 ई जो है वह आ, कार्यकाल के विषय में बतलाया हुआ है। कार्यकाल अर्थात ड्यूरेशन क्या है, और ये पंचायतों के कार्यकाल के विषय में बात करता है। तो जो ई कह रहा है वह यहां पर अगर नगरपालिका की बात करेंगे तो यू में है, तो यू ई पेयर में याद रखिए। अर्थात पंचायतों के गठन या नगरपालिका के गठन से पांच वर्ष, विघटन की स्थिति में छह महीने के भीतर चुनाव, लेकिन यदि उसका कार्यकाल छह महीने में ही पूरा होने वाला हो तो चुनाव कराए जाने की आवश्यकता नहीं है। और दूसरी बात कि जो चुनाव कराए जाएंगे वो शेष कार्यकाल के लिए ही कराए जाएंगे। तो इसके संबंध में पूरी बात आपको जानने की जरूरत है। इसके पश्चात आइए एफ की बात करते हैं। तो 243 एफ जो है वह डिस्क्वालिफिकेशन की बात करता है, अर्थात अयोग्यताओं की बात करता है या निर्योग्यता की बात करता है। अयोग्यता अर्थात पंचायतों या नगरपालिका के जो सदस्य हैं उन्हें किस प्रकार अयोग्य घोषित किया जा सकता है। तो सीधे सीधे ध्यान में यह रखना है कि पंचायतों के जो सदस्य हैं उनके अयोग्यता से संबंधित आर्टिकल 243 एफ है, और जो एफ है यहां पर नगरपालिका की बात करेंगे तो वी अर्थात वी एफ आपको पेयर बना के याद रखना है। जहां तक अयोग्यता की बात है तो अयोग्यता का निर्धारण उस समय जो कानून है उस कानून के अंतर्गत किया जाएगा और वह कानून राज्य विधानमंडल के द्वारा बनाया जाता है, या राज्य विधानमंडल के द्वारा बनाए गए या राज्य विधानमंडल के द्वारा बनाए गए कानून के अंतर्गत जो प्राधिकरण बनाया जाता है वह प्राधिकरण उनकी अयोग्यता के संबंध में निर्णय लेता है। लेकिन किसी भी सदस्य को सिर्फ इसलिए अयोग्य नहीं माना जाएगा कि उनकी उम्र 25 वर्ष नहीं है, अर्थात अगर उम्र 21 वर्ष है तो उम्र के आधार पर उन्हें अयोग्य नहीं माना जाएगा। इसका अर्थ यह है कि पंचायत और नगरपालिका के चुनाव में जो न्यूनतम उम्र है वह 25 वर्ष नहीं है बल्कि 21 वर्ष है। चूंकि विधानसभा और लोकसभा के चुनाव में यह न्यूनतम उम्र 25 वर्ष है तो कई बार कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए आपको ध्यान में रखना है।
जहां तक 29 कार्यों की सूची की बात है तो 29 कार्यों की सूची जो जी में हम लोगों ने बातचीत की है, इसी तरह से आप इसको कंपेयर कर सकते हैं कि नगरपालिका के कार्यों की सूची कहां पर है। नगरपालिका के कार्यों की सूची डब्ल्यू, तो डब्ल्यू जी, तो जी में 29 कार्य है और डब्ल्यू में अर्थात नगरपालिका के लिए 18 कार्यों की सूची 12वीं अनुसूची में दी गई है। अब देखिए, एक प्रश्न और इंफॉर्मेशंस इतने सारे, अर्थात एक प्रश्न के माध्यम से आप कितने इंफॉर्मेशन से अपने आप को जोड़ सकते हैं, इस आर्ट को यदि आपने डेवलप कर लिया तो यह आपके प्रश्न को सॉल्व करने के स्किल को डेवलप करेगा। आइए अब दूसरे प्रश्न पर चलते हैं। यह बड़ा सिंपल प्रश्न है और इंडियन पॉलिटी के करंट अफेयर्स से संबंधित है। नागरिकता संशोधन कानून, अर्थात जिसे पॉपुलर फॉर्म में हम लोग सीएए कहते हैं, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 कब पारित हुआ, अर्थात सीधे सीधे डेट पूछ रहा है। तो चूंकि ये इतना अधिक विवादित हुआ था, इतना अधिक विरोध प्रदर्शन हुआ था, शाहीन बाग लोकतंत्र की एक नई प्रयोगशाला बन गई, तो इसको आपको ध्यान में रखना है कि 11 दिसंबर 2019 को नागरिकता संशोधन कानून लागू किया गया था। अब इस संबंध में दो महत्वपूर्ण बातों को आपको ध्यान में रखना है। अर्थात भारतीय संविधान का अनुच्छेद 11 संसद को यह अधिकार देता है कि वह संविधान लागू होने के पश्चात नागरिकता को प्राप्त करने या नागरिकता से वर्जित करने, अर्थात नागरिकता के समाप्ति से संबंधित कानून को बनाए। और संसद ने सबसे पहले यह कानून 1955 में बनाया, नागरिकता अधिनियम या नागरिकता कानून। वर्तमान में जो नागरिकता संशोधन कानून है वह अनुच्छेद वह अनुच्छेद 11 के अंतर्गत 1955 में बनाए गए नागरिकता अधिनियम में संशोधन करता है और पंजीकरण के आधार पर और देशीयकरण के आधार पर यह भी आपको पता करना चाहिए कि नागरिकता कानून 1955 कितने आधारों पर नागरिकता को प्राप्त करने के तरीके बतलाता है, अर्थात जन्म के आधार पर, वंश के आधार पर।
रजिस्ट्रेशन, पंजीकरण, देशीयकरण, तो कितने आधार हैं इन, इनको भी आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो 1955 के अंतर्गत जो कानून बनाया गया था उस कानून में संशोधन करते हुए नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 में अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के अल्पसंख्यकों को, जो हिंदू हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, पारसी हैं, जैन हैं, बौद्ध हैं, तो जो अल्पसंख्यक हैं उन्हें नागरिकता प्रदान करने का प्रावधान करता है यदि वो 2014 से भारत में रह रहे हैं। तो पंजीकरण या देशीयकरण के माध्यम से उन्हें नागरिकता दिए जाने की जरूरत है। साथ ही साथ उत्तर पूर्व के जो राज्य हैं, पांचवी और छठवीं अनुसूची के अंतर्गत आने वाले जो राज्य हैं या जो जनजातीय क्षेत्र हैं या जो अधिसूचित क्षेत्र हैं, वह इस कानून के दायरे में नहीं आते हैं। तो इसके अपवाद कौन-कौन से हैं? तो जब भी किसी भी प्रकार का महत्वपूर्ण संशोधन लाया जाता है संविधान में या किसी कानून में, तो आपको उसके विषय में बहुत डिटेल में पढ़े जाने की जरूरत है और विभिन्न बातों से जुड़ने की जरूरत है, क्योंकि जिस पर बहुत अधिक चर्चा परिचर्चा होता है वह करंट अफेयर्स से संबंधित इंडियन पॉलिटी का प्रश्न बन जाता है। वहां से ट्रेडिशनल क्वेश्चंस भी आ सकते हैं और करंट एस्पेक्ट भी पूछे जा सकते हैं। तो दोनों को आपको ध्यान में रखे जाने की जरूरत है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी तिहत्तरवें संविधान संशोधन से है। देखिए, एक ही साल में तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन या पंचायती राज इतना महत्वपूर्ण टॉपिक है कि एक ही वर्ष में दो दो प्रश्न पूछ लिए गए। इसका मतलब यह भी हो गया कि आप अपने दिमाग में इस बात को डाल सकते हैं कि इस पूरे एरिया से प्रश्न पूछे जाने की संभावना अधिक होती है, इसलिए इसको काफी केयरफुली तैयार करने की जरूरत है। देखिए, तिहत्तरवें संविधान संशोधन कानून की वैधानिक शुरुआत किस संविधान संशोधन बिल से हुई है? अर्थात तिहत्तरवां संविधान संशोधन या चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बिरानवे तिरानवे, उन्नीस सौ बिरानवे में संसद से पारित हुआ, राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद उन्नीस सौ तिरानवे में यह कानून लागू हो गया। उससे पहले क्या इसे किसी संशोधन अधिनियम के रूप में प्रस्तुत किया गया था? अर्थात जब पंचायती राज का इतिहास आप पढ़ते हैं, विशेषकर स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात, चूंकि भारतीय संविधान के नीति निर्देशक तत्व के अनुच्छेद 40 के अंतर्गत पंचायती राज या पंचायतों के गठन से संबंधित प्रावधान दिया गया है, चूंकि वह नीति निर्देशक तत्व में शामिल था और नीति निर्देशक तत्व अपरिवर्तनीय होता है, न्याय योग्य नहीं होता है, अर्थात गैर न्याय योग्य होता है, अर्थात नॉन जस्टिसिएबल और अनइनफोर्सेबल, अर्थात उसे लागू कराने के लिए मौलिक अधिकारों की तरह आप न्यायालय की शरण नहीं ले सकते हैं। तो स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात पंचायतों के गठन के संबंध में जो प्रयास किए गए, उस पूरे इतिहास को आपको पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए। उसमें जो डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं उस पर आपको बिल्कुल क्लियर रहना चाहिए। जैसे बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, दांतेवाला समिति, जीबी के राव समिति, फिर लक्ष्मीमल सिंघवी समिति, फिर थुंगन समिति, और फिर लक्ष्मीमल और थुंगन समिति की अनुशंसा के आधार पर जब पंचायतों के संवैधानिकीकरण, कॉन्स्टिट्यूशनलाइजेशन के लिए प्रयास किया गया तो सबसे पहले चौसठवें संशोधन के अंतर्गत पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिए जाने का प्रयास किया गया और पैंसठवें संविधान संशोधन के माध्यम से नगरपालिका को संवैधानिक दर्जा दिए जाने की बात कही गई। तो सीधे सीधे चौसठवां संविधान संशोधन उत्तर हो जाएगा, लेकिन लोकसभा के विघटन के कारण यह पारित नहीं हो पाया। फिर पंचायतों के विकास के संबंध में 1992 में और 1993 में, 73 में और 74 में संविधान संशोधन के माध्यम से पंचायतों और नगरपालिकाओं को संवैधानिक दर्जा दिया गया, अर्थात उसके संवैधानिकीकरण का प्रयास किया गया। तो इस पूरी बातचीत को जब आप समझेंगे तो आराम से आप अपने उत्तर को ढूंढ सकते हैं। इसके पश्चात एक बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है जो सीधे सीधे आपको किताबों में नहीं मिलेगा, लेकिन आपकी जो ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग है इंडियन पॉलिटी की, उस अंडरस्टैंडिंग के आधार पर आप ऐसे प्रश्नों को राइटली सॉल्व कर सकते हैं, अप्रोच कर सकते हैं। और ऐसे प्रश्नों का उत्तर यदि आप राइटली अप्रोच करते हैं तो इसका फायदा यह है, सबसे महत्वपूर्ण फायदा यह है।
कि ऐसे प्रश्न आपको एक एज देते हैं, क्योंकि सामान्य तौर पर लोग इसे गलत बना देते हैं कि अरे ये आउट ऑफ सिलेबस पूछ लिया गया, मतलब ये किताबों में मिलता नहीं है, जैसे रूल ऑफ लॉ किताबों में नहीं मिलता है। तो ऐसे प्रश्नों को देखने के माध्यम से आप आराम आराम से इस बात को डेवलप कर सकते हैं कि सिर्फ फैक्ट एंड फिगर्स, इंफॉर्मेशंस या नॉलेज को गैदर करके आप एग्जामिनेशन में दूसरे अभ्यर्थियों की तुलना में आगे नहीं निकल सकते हैं। आगे निकलने के लिए यह आवश्यक है कि आप अपनी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करें, क्योंकि एक एक प्रश्न आपको एक महत्वपूर्ण एज देगा, अर्थात आपको दूसरे अभ्यर्थियों की तुलना में आगे निकलने में सक्षम बनाएगा। इसलिए आइए देखते हैं, पूछ रहा है निम्न में से कौन सा विकेंद्रीकरण का वैशिष्ट्य नहीं है। नहीं को हमेशा अंडरलाइन कीजिए, ज्यादा फोकस कीजिए, क्योंकि कई बार यह होता है कि इस ऐसे प्रश्न को सॉल्व करने में कई बार हमें लगता है अगर नहीं पर आपने फोकस नहीं किया तो आप इसके उल्टा है पर बल दे देते हैं और आंसर को आप डिसाइड नहीं कर पाते हैं। बेसिकली ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए हम ये देखते हैं कि विकेंद्रीकरण से संबंधित कौन सा है। विकेंद्रीकरण का अर्थ होता है शक्तियों को नीचे के स्तर पर सौंपा जाना। देखिए एक सिंपल फिगर के माध्यम से मान लीजिए कि ये एक शासन व्यवस्था है, ये एक व्यवस्था है, राजनीतिक व्यवस्था है। इस राजनीतिक व्यवस्था में यदि समस्त शक्तियां ऊपर की ओर केंद्रित हों तो वह केंद्रीकरण का मॉडल कहलाता है। यहां जो दो एरो हमने दिया है उसका मतलब दो है। कहने का मतलब कि लोकतांत्रिक शासन प्रणाली के अंतर्गत शक्तियों के विकेंद्रीकरण पर बल दिया जाता है, अर्थात शक्तियां जो हैं वह नीचे की ओर सौंपी जाती हैं, नीचे के स्तर को अधिक से अधिक शक्तियां दी जाती हैं ताकि लोग अधिक से अधिक शासन प्रशासन की प्रक्रिया में भाग ले सके। अर्थात ये जो उल्टा वाला जो एरो हमने बनाया है यह विकेंद्रीकरण का मॉडल है। और जब समस्त शक्तियां एक स्तर पर, एक पद में, एक व्यक्ति में निहित होगा तो उसे हम केंद्रीकरण कहते हैं। तो यहां पर जो दो एरो हमने बनाया है इसका अर्थ यह है कि संवैधानिक रूप में और कार्यात्मक रूप में, अर्थात फंक्शनल, मतलब संवैधानिक रूप में समस्त शक्तियां यहां पर विद्यमान है और कार्यात्मक रूप में शक्तियां जो है वह नीचे की ओर जाती है। केंद्रीकरण के मॉडल में भी चूंकि आप इस बात को समझते हैं कि सारे कार्य कोई एक व्यक्ति कर नहीं सकता है, इसलिए संवैधानिक रूप में समस्त शक्तियां यहां पर आती हैं और कार्यात्मक रूप में शक्तियों का विकेंद्रीकरण होता है। लेकिन जब हम केंद्रीकरण के मॉडल की बात करते हैं तो संवैधानिक रूप में भी समस्त शक्तियां यहां पर केंद्रित होती हैं और कार्यात्मक रूप में भी समस्त शक्तियां यहां पर केंद्रित होती हैं। अर्थात अंतिम प्राधिकार, फाइनल अथॉरिटी एक ही व्यक्ति के पास या एक ही स्तर या एक ही प्राधिकरण में निहित होता है। लेकिन जब हम विकेंद्रीकरण की बात करते हैं तो संवैधानिक रूप में भी और कार्यात्मक रूप में भी शक्तियों को हम नीचे के स्तर पर सौंपते चले जाते हैं। अर्थात यहां से यह नीचे की डायरेक्शन में संवैधानिक रूप में भी और कार्यात्मक रूप में भी शक्तियां जो हैं वह नीचे के स्तर अर्थात बिल्कुल निम्न स्तर अर्थात जनता के स्तर पर हम जनता को सशक्त बनाने का प्रयास करते हैं। तो आइए देखते हैं केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण की अवधारणा को समझने के पश्चात कि विकेंद्रीकरण का वैशिष्ट्य नहीं है। तो सबसे पहले हम है को ढूंढ लेते हैं कि कौन कौन सा विकेंद्रीकरण है। अधिक से अधिक स्वायत्तता दिया जाना, अर्थात नीचे के स्तर पर जो भी प्रशासनिक अधिकारी हैं, प्राधिकारी हैं या प्राधिकरण है, उनको हमने स्वायत्तता दे दिया, अर्थात निर्णय लेने का अधिकार। तो यह विकेंद्रीकरण है। लोक सहभागिता अर्थात शासन प्रशासन के कार्यों में अधिक से अधिक लोगों की सहभागिता, तो यह भी विकेंद्रीकरण है। स्थानीय समुदायों में आत्मविश्वास को नहीं जगाना, देखिए यहां पर नहीं कह रहा है और यहां पर भी नहीं है, तो इजीली जो है आप इस तरह से आंसर को आराम आराम से ढूंढ सकते हैं। स्थानीय समुदायों में आत्मविश्वास जगाया जा सकता है अधिक से अधिक शासन प्रशासन की गतिविधियों में उनकी भागीदारी के माध्यम से, जिससे कि उनमें आत्मविश्वास आए और वे स्वयं अपनी समस्याओं के समाधान की दिशा में पहल कर सकें। तो ये नहीं पूछ रहा है तो विकेंद्रीकरण आत्मविश्वास को जगाने का प्रयास करता है। चूंकि ये नहीं पूछ रहा है इसलिए आंसर सीधे सीधे ये हो जाएगा। स्थानीय समुदायों को सशक्त बनाना, तो ये सब विकेंद्रीकरण है। ये विकेंद्रीकरण है, ये विकेंद्रीकरण है, ये विकेंद्रीकरण है। विकेंद्रीकरण का वैशिष्ट्य नहीं है तो स्थानीय समुदायों में आत्मविश्वास को नहीं जगाना, तो ये आंसर सीधे सीधे निकल जाएगा। अब देखिए, अगर इस प्रश्न में इस नहीं को आप समाप्त कर देंगे तो आंसर ई हो जाएगा, मतलब एक से अधिक उत्तर। सिंपली आप इस बात को समझिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। ब्रिटिश शासनकाल में संविधान के विकास में कौन सा कानून ऐतिहासिक नहीं था? बिल्कुल सिंपल प्रश्न पूछा हुआ है। देखिए, जैसे ही आप पॉलिटी के चैप्टर की का की शुरुआत करेंगे, आपको सबसे पहले ब्रिटिश विरासत नामक एक टॉपिक मिलेगा, जिसमें regulating act 1773, Pitt's India act, फिर charter act 1813, charter act 1833, charter act 1853, फिर इंडिया काउंसिल एक्ट 1861, फिर इंडिया काउंसिल एक्ट 1892, फिर मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म 1909, फिर भारत सरकार अधिनियम 1919, भारत शासन अधिनियम 1935, भारत स्वतंत्रता अधिनियम 1947। ये सारे अधिनियम आपको पढ़ने को मिलते हैं। स्वतंत्रता अब ये है, ये है, ये है ऑलरेडी। स्वतंत्रता के पश्चात protection of civil rights act बड़ा महत्वपूर्ण एक्ट है, जिसे हम लोग अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955 के नाम से मेनली जानते हैं। अस्पृश्यता अपराध अधिनियम भारतीय संविधान का आर्टिकल 17 अनुच्छेद 17 अस्पृश्यता के उन्मूलन की बात कहता है। अनुच्छेद 17 को लागू करने के लिए संसद ने अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955 को बनाया। 1976 में इसी अधिनियम का नाम बदलकर protection of civil rights act कर दिया गया, अर्थात नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम। तो यह जो है यह ब्रिटिश शासनकाल में पारित नहीं किया गया, बल्कि स्वतंत्रता के बाद पारित किया गया, इसलिए आंसर आपका यह हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। जब भी आप देखते हैं डिफरेंट एक्ट्स की बात यहां पर कह रहा है, तो आपको यह भी ध्यान में रखना है कि रेगुलेटिंग एक्ट के महत्वपूर्ण तत्व क्या-क्या है, महत्वपूर्ण विशेषताएं क्या है, महत्वपूर्ण डायमेंशंस क्या है, और सारे एक्ट्स में क्या-क्या चीजें हैं, वह एक बार रिकॉल कर लेना चाहिए। मतलब ये कि कोई भी प्रश्न चूंकि एक से अधिक इंफॉर्मेशंस या हमें रिवीजन करने का मौका देता है, इसलिए जब भी ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करते हैं तो रेगुलेटिंग एक्ट में क्या मूलभूत बातें हैं, तो हमेशा आपको ध्यान में रखना है कि रेगुलेटिंग एक्ट में तीन महत्वपूर्ण बातें हैं।
गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का एक नया पद क्रिएट किया गया, अर्थात सृजित किया गया। दूसरा, गवर्नर जनरल काउंसिल की स्थापना की गई और सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई। पिट्स इंडिया एक्ट में बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना एक सर्वोच्च नियंत्रक इकाई के रूप में किया गया। 1813 का अधिनियम तीन मूलभूत बातों के लिए जाना जाता है, अर्थात ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को चाय के अपवाद को छोड़कर समाप्त कर दिया गया। 1833 के अधिनियम में चाय के एकाधिकार को भी समाप्त कर दिया गया। शिक्षा के विकास के लिए 1 लाख रुपया खर्च करने का प्रावधान लाया गया और ईसाई मिशनरियों को कंपनी के क्षेत्र के अंतर्गत धर्म प्रचार करने की अनुमति भी दी गई 1833 के अधिनियम में। इसी तरह से विभिन्न अधिनियम की जो मुख्य विशेषता है, इसे आप जब भी अभ्यास करते हैं तो रिकॉल कीजिए, और अगर आपको राइटली रिकॉल नहीं हो रहा है तो तब आप रिवाइज कीजिए। देखिए, रिवाइज करने का भी एक तरीका होता है। हम लोग क्या करते हैं, पूरी किताब को पढ़ते हैं इंडियन पॉलिटी में, फिर हिस्ट्री पढ़ा, फिर ज्योग्राफी पढ़ा, फिर पॉलिटी लगा कि भूल गए तो फिर पॉलिटी को पूरा का पूरा पढ़ लिया। नहीं, तब आप प्रश्न उत्तर के माध्यम से यदि अभ्यास करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप कौन-कौन सी बात को भूल गए हैं, कहां-कहां पर रिकॉल करने की जरूरत है, कहां-कहां पर रिवीजन की जरूरत है। तो रिवीजन एक तरीके से एक सिस्टम के अंतर्गत यदि आप करते हैं तो कम से कम समय में आप अधिक से अधिक प्रोडक्टिव वर्क कर सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना से संबंधित है? अब देखिए, निर्वाचन और निर्वाचन आयोग के संबंध में अनुच्छेद 324 से 329 के बीच में प्रावधान किए गए हैं। भारतीय संविधान का 15वां अध्याय है ये। कई बार अध्याय को भी ध्यान में रखना चाहिए क्योंकि कई बार पूछ लेता है निर्वाचन और निर्वाचन आयोग से संबंधित भाग संविधान में कौन सा है, तो भाग 15 निर्वाचन और निर्वाचन आयोग के संबंध में प्रावधान करता है। अब सबसे पहले अनुच्छेद 324 के अंतर्गत चुनाव को बेहतर तरीके से, निष्पक्ष तरीके से, स्वतंत्र तरीके से संपन्न कराने के लिए एक निर्वाचन आयोग की स्थापना का प्रावधान अनुच्छेद 324 में है। अनुच्छेद 148 सीएजी के विषय में कहता है, अर्थात महानियंत्रक एवं लेखा परीक्षक के पद का प्रावधान करता है। अनुच्छेद 342 अनुसूचित जनजातियों से संबंधित है, अर्थात एसटी, एसटी कमीशन नहीं, एससी एसटी कमीशन 338 ए बी से जुड़ा हुआ है। अनुसूचित जनजातियों को कैसे चिन्हित किया जाएगा, उनकी अधिसूचना के संबंध में केंद्र सरकार को शक्ति दी गई है। अनुच्छेद 325 324 से 329 से ही संबंधित है, अर्थात 325 में जो निर्वाचक नामावली है उसमें धर्म, जाति, लिंग इत्यादि के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा, इस बात को कहता है। तो पूछ रहा है निर्वाचन आयोग, तो निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 324 में है, तो आंसर सीधे सीधे ए हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्न में से किस अधिनियम में भारत में पृथक निर्वाचक मंडल का आरंभ किया गया? देखिए अभी अभी हम लोग एक्ट्स पर बातचीत कर रहे थे और हमेशा मैं क्लास में कहता हूं कि जो ब्रिटिश विरासत के अंतर्गत जो विभिन्न अधिनियम हैं वहां से काफी प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए वहां पर काफी सजग रहना है। एक आध प्रश्न तो मुझे लगता है कि हर एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। तो अभी अभी हम लोग रेगुलेटिंग एक्ट की बातचीत कर रहे थे, वहां पर गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का पद है, गवर्नर जनरल काउंसिल है और सुप्रीम कोर्ट की स्थापना है। पृथक निर्वाचक मंडल इससे संबंधित तो है नहीं। चार्टर अधिनियम 1833 में क्या है? तो सबसे पहले चार्टर अधिनियम 1833 में कंपनी के द्वारा जीते गए समस्त क्षेत्र को मिलाकर ब्रिटिश भारत की स्थापना की गई और जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का पद हुआ करता था उस पद का नाम बदल दिया गया और अब उन्हें गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कहा जाने लगा, अर्थात governor general of British India. साथ ही साथ दास प्रथा को समाप्त करने से संबंधित प्रावधान भी था 1833 के अधिनियम में। हालांकि दास प्रथा को समाप्त करने का कानून जो भारत में बना वह 1843 में बना। तो कई बार यह भी महत्वपूर्ण एस्पेक्ट होता है, यहां से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। 1833 के अधिनियम के माध्यम से ही गवर्नर जनरल काउंसिल में सदस्यों की संख्या को बढ़ाकर 3 से 4 कर दिया गया और जो नए सदस्य थे उन्हें कानून सदस्य या विधि सदस्य या लॉ मेंबर का दर्जा दिया गया। और आप सभी लोग जानते होंगे कि लॉर्ड मैकाले को विधि सदस्य के रूप में 1833 के एक्ट के अंतर्गत ही उन्हें गवर्नर जनरल ऑफ काउंसिल में शामिल किया गया। और उनका महत्वपूर्ण योगदान यह है कि उन्होंने भारत में विद्यमान समस्त कानून को आधुनिक बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया और उसी के परिणाम स्वरूप इंडियन पेनल कोड और सीआरपीसी, आईपीसी और CrPC criminal record procedure code को उन्होंने डेवलप किया, जो आज भी भारतीय न्याय व्यवस्था का महत्वपूर्ण आधार स्तंभ है।
पिट्स इंडिया एक्ट 1784, अभी अभी हम लोगों ने बात किया कि इसमें सबसे महत्वपूर्ण प्रावधान था बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना, ताकि ब्रिटिश संसद या ब्रिटिश सरकार संसद के माध्यम से कंपनी के ऊपर नियंत्रण स्थापित कर सके। कंपनी की जो भारतीय गतिविधियां हैं उन पर संसदीय नियंत्रण को स्थापित करने के लिए पिट्स इंडिया एक्ट के माध्यम से एक नियंत्रक बोर्ड या नियंत्रक मंडल की स्थापना की गई थी। पिट्स इंडिया एक्ट का महत्वपूर्ण एक्ट है वह। भारत परिषद अधिनियम 1909, यह बड़ा महत्वपूर्ण है क्योंकि इसी अधिनियम के माध्यम से कार्यपालिका में भारतीयों को पहली बार प्रतिनिधित्व दिया गया। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा बिहार के ही हैं, जिन्हें हम लॉर्ड सिन्हा के नाम से भी जानते हैं, उन्हें कार्यपालिका परिषद में शामिल किया गया, जबकि विधायिका परिषद में इंडिया काउंसिल एक्ट भारत परिषद अधिनियम 1861 में कुछ भारतीयों को प्रतिनिधित्व दिया गया था। इस अधिनियम की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि इसमें मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल की व्यवस्था की गई थी, सेपरेट इलेक्टोरेट, जिसे हम लोग कहते हैं कि यह भारत विभाजन का बीज था। अर्थात सांप्रदायिकता या धर्म पर आधारित राजनीति या अलगाववाद या पृथकतावाद की जो भावना 1860 के दशक से ही विकसित हो रही थी, उसे वैधानिकीकरण या उसे वैधानिक दर्जा देने का प्रयास मॉर्ले मिंटो सुधार अधिनियम या भारतीय भारत परिषद अधिनियम, इसे हम मॉर्ले मिंटो सुधार अधिनियम के नाम से भी जानते हैं, उसके माध्यम से किया गया। लेकिन साथ ही साथ इस बात को भी ध्यान में रखेंगे कि मुसलमानों के साथ साथ जमींदार और चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लिए भी पृथक निर्वाचक मंडल की व्यवस्था की गई थी। बाद में 1919 के अधिनियम के अंतर्गत हमने सिखों को, भारतीय ईसाइयों को भी पृथक निर्वाचक मंडल का अधिकार दिया। तो कैसे कैसे फिर बाद में किस किस अधिनियम के माध्यम से किसके किसके लिए पृथक निर्वाचक मंडल की व्यवस्था की गई, उन सारी बातों को आप जानिए। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, यहां से बराबर प्रश्न पूछे जाते हैं। इसी तरह से 1932 में गांधी अंबेडकर समझौता को भी ध्यान में रखेंगे, जिसको पूना पैक्ट हम कहते हैं। उसके पहले मैकडोनल्ड एबार्ड को भी ध्यान में रखेंगे, अगस्त 1932, जिसके माध्यम से भारतीय दलितों के लिए भी पृथक निर्वाचक मंडल की व्यवस्था की गई थी। तो पूरी बात, पूरा कॉन्सेप्ट यदि आपका क्लियर है तो आप राइटली आंसर को अप्रोच कर सकते हैं। अर्थात एक प्रश्न के माध्यम से आप ढेर सारे इंफॉर्मेशंस को कलेक्ट कर सकते हैं। अब देखिए कुछ करंट से संबंधित चीजें हैं।
वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रमुख कौन है? देखिए, रेखा शर्मा जो है ये वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रमुख है, सीधे सीधे, अर्थात आंसर जो है वह रेखा शर्मा है। ममता शर्मा जो है ये पार्श्व गायिका है और इनका एक गाना बड़ा पॉपुलर हुआ जो दबंग वन, जो सलमान खान की बड़ी पॉपुलर मूवी थी, उसमें मुन्नी बदनाम हुई का जो गाना आया था वह गाना ममता शर्मा ने ही गाया था। ये मूलतः मध्य प्रदेश की है, हालांकि भोजपुरी वगैरह में भी इन्होंने गाना गाया है, अन्य भाषाओं में भी इन्होंने गाना गाया है, इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। अर्थात करंट से, करंट में जो डेवलपमेंट्स हो रहे हैं उससे आप कितना जागरूक हैं। ललिता कुमार मंगलम रेखा शर्मा से पहले राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष थी, 2014 में ये अध्यक्ष बनी थी। इसके साथ साथ स्मृति ईरानी के विषय में कौन नहीं जानता है, तो स्मृति ईरानी जो हैं ये यूनियन मिनिस्टर हैं और महिला एवं बाल विकास मंत्री के रूप में वर्तमान में 2019 से, मई 2019 से ये कार्यरत हैं। काफी पॉपुलर फेस है संसद में, भारतीय राजनीति में एक बोल्ड महिला के रूप में अपनी बातों को बहुत एग्रेसिव तरीके से, बहुत आक्रामक तरीके से, काफी तार्किक आधारों पर अपनी बात को रखने के लिए जानी जाती हैं। और साथ ही साथ बरेली लोकसभा से इन्होंने राहुल गांधी को भी पराजित किया, जो एक ऐतिहासिक घटना है। इन सभी चीजों को मतलब करंट अफेयर्स से संबंधित है, तो इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब जो ये पॉलिटी है ये बिहार से संबंधित है, अर्थात बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो बाबू श्री कृष्ण सिंह, कौन नहीं जानता इनको, बिहार केसरी बाबू श्री कृष्ण सिंह, जो 1946 से 1961 तक बिहार के मुख्यमंत्री थे और इनके नेतृत्व में बिहार देश का प्रथम राज्य था जिसने जमींदारी उन्मूलन कानून को लागू किया। तो इनके विषय में आपको जानना चाहिए। जो आधुनिक बिहार है, कहते हैं कि आधुनिक बिहार के संस्थापक या आधुनिक बिहार की स्थापना में स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात तीन महत्वपूर्ण व्यक्तित्व ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उसमें बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री के रूप में बाबू श्री कृष्ण सिंह, जिन्हें हम बिहार केसरी के नाम से जानते हैं, बिहार विभूति ए एन सिंह, जिनके नाम पर ए एन कॉलेज है, और देशरत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये आधुनिक बिहार, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात आधुनिक बिहार के निर्माता है। सत्यपाल मलिक अभी भी मेघालय के राज्यपाल हैं और इन्हीं के कार्यकाल में 2018 से 2019 में यही राज्यपाल थे जब अनुच्छेद 370 को समाप्त किया गया। इससे पहले वो गोवा में भी राज्यपाल थे। नीतीश कुमार को कौन नहीं जानता। 2001 से लेकर 2004 तक केंद्रीय रेल मंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के मंत्रिमंडल में, फिर 2005 से लगातार 2014 तक, फिर 2015 से लगातार पांचवी बार मुख्यमंत्री बने हैं। राबड़ी देवी भी तीन बार बिहार की मुख्यमंत्री रही और बिहार की प्रथम और एकमात्र महिला मुख्यमंत्री होने का रिकॉर्ड भी इनके नाम पर है। तो जो भी नाम है, बिहार से आप हैं तो बिहार के जो इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज हैं उनके विषय में आपको जानकारी रखना है। आइए अब हम लोग बिहार के एक महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज थे जिनकी मृत्यु हो गई, रामविलास पासवान, जिनके पुत्र चिराग पासवान हैं। काफी स्मार्ट, काफी यंग और काफी पॉजिटिव पॉलिटिक्स को उन्होंने आगे बढ़ाने का प्रयास किया और बिहार की छवि बदलने और के प्रयास के रूप में आज भी काफी सक्रिय रूप में ये काम कर रहे हैं, रामविलास पासवान की मृत्यु के पश्चात भी। हालांकि रामविलास पासवान की मृत्यु के पश्चात जो पारिवारिक विरासत की जो लड़ाई है, अभी उस लड़ाई से वो संलग्न है। देखते हैं आगे उनकी क्या भूमिका रहती है। रामविलास पासवान ने अपना राजनीतिक सफर किस राजनीतिक दल से प्रारंभ किया था, ये करंट से संबंधित है, चूंकि उनकी मृत्यु 2020 में हुई है, इसलिए रामविलास पासवान से संबंधित जो महत्वपूर्ण बातें हैं उसको आपको ध्यान में रखना है। तो आपको ध्यान में यह रखना है कि रामविलास पासवान ने अपना राजनीतिक सफर संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी से प्रारंभ किया। इसके पश्चात भारतीय लोक दल के संस्थापक सदस्य बने 1974 में।
इसके पश्चात 1977 में जनता पार्टी के टिकट पर ये चुनाव भी लड़े, फिर जनता पार्टी में आ गए। प्रजा सोशलिस्ट पार्टी जो है वो नहीं होगा, लेकिन राजनीतिक सफर अगर रामविलास पासवान का देखें तो संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी, फिर लोकदल और फिर जनता पार्टी। और वर्तमान में अब जो है मतलब इनकी मृत्यु जब हुई तो इन्होंने जो है अपना, अपने जो इनका राजनीतिक दल है उस राजनीतिक दल को भी आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। तो रामविलास पासवान से संबंधित सारी जो बातें हैं उसको ध्यान में रखेंगे तो आपको उनका इतिहास मिल जाएगा। संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी, भारतीय लोकदल और जनता पार्टी। इसके पश्चात हम लोग आगे आते हैं और भारत के, ये भी देखिए करंट अफेयर से संबंधित है, इंडियन पॉलिटी का ही क्वेश्चन था लेकिन करंट से संबंधित था। भारत के निर्वाचन आयोग ने कब बिहार विधानसभा 2020 के आम चुनाव के लिए प्रेस नोट जारी किया था? देखिए, एक तो प्रेस नोट है और एक रिलीज है, दोनों को, दोनों में अंतर स्पष्ट कीजिएगा। तो प्रेस नोट जो है वो 25 सितंबर 2020 को जारी किया गया था। तो ये ऐसी जो महत्वपूर्ण इवेंट्स हैं उन सब के विषय में आपको जानकारी रखना चाहिए। करंट से संबंधित था, इजीली आप इसको अप्रोच कर सकते हैं। बिहार के राजनीतिज्ञ स्वर्गीय रघुवंश प्रसाद सिंह, इनकी भी मृत्यु 2020 में हुई। तो बिहार के राजनीतिज्ञ स्वर्गीय रघुवंश प्रसाद सिंह पहली बार किस लोकसभा के लिए निर्वाचित हुए? देखिए, 11वीं लोकसभा में 1996 में ये पहली बार निर्वाचित हुए। रामविलास पासवान की अगर हम बात करें तो ये 9 बार लोकसभा से निर्वाचित हुए थे। और अगर स्वर्गीय रघुवंश प्रसाद सिंह की बात करेंगे तो 5 बार ये वैशाली लोकसभा सीट से निर्वाचित हुए, लेकिन 2014 से ये चुनाव को जीत नहीं पाए मोदी लहर में। तो 1996 से लेकर 2014 के चुनाव तक, चुनाव से पहले तक ये लोकसभा के लिए 5 बार चुने गए हैं। बिहार विधान परिषद के अध्यक्ष के रूप में भी रहे, बिहार विधान परिषद के सदस्य के रूप में भी रहे और बिहार विधानसभा के सदस्य के रूप में भी कई बार लगातार ये बिहार की राजनीति में छाए हुए थे। राष्ट्रीय जनता दल अर्थात लालू प्रसाद यादव की पार्टी से जुड़े हुए थे। तो ये बिहार के राजनीतिज्ञ स्वर्गीय रघुवंश प्रसाद सिंह के विषय में, चूंकि उनकी भी मृत्यु हुई थी इसलिए वो भी बिहार की राजनीति में काफी जुड़े हुए थे। तो इस प्रकार से आप जो सिक्सटी सिक्स बीपीएससी में प्रश्न पूछे गए थे उन प्रश्नों का हमने हल आपको बतलाया। लेकिन मुख्य बात यह है कि प्रश्नों को हल करते हुए आपको यह समझना है कि कैसे आपको बीपीएससी में पूछे जा रहे प्रश्नों की प्रकृति है उसको समझना है, बीपीएससी में पूछे जाने वाले प्रश्न के ट्रेंड्स क्या हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स हाईलाइटेड हैं, कौन-कौन सा एरियाज हाईलाइट हो रहा है, और प्रश्नों को सॉल्व करने के माध्यम से आपको अपने नॉलेज में जो गैप्स है उस गैप्स को फुलफिल करना है और प्रश्नों के माध्यम से और भी अधिक से अधिक इंफॉर्मेशंस आपको कलेक्ट करना है, ट्रिक्स को डेवलप करना है, टेक्निक्स को डेवलप करना है और प्रश्नों को सॉल्व करने के स्किल को डेवलप करना है, ताकि प्रश्नों को आप बेहतर तरीके से हल करने के माध्यम से आप अपने परफॉर्मेंस को बेटर कर सकें। तो चलिए आज की कक्षा की कक्षा का हम लोग यहीं पर अंत करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग सिक्सटी फिफ्थ बीपीएससी के क्वेश्चंस को एनालाइज करेंगे। आप सभी छात्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.